Hi everyone, India news sports के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है और मैं आपके साथ अनुष्का नामदेव। बात करते हैं भारतीय टीम के बल्लेबाज, युवा बल्लेबाज Shubman Gill की। देखिए, Shubman Gill एक बेहतरीन युवा बल्लेबाज हैं जिनके बदौलत ऑस्ट्रेलिया टीम को जो है एक बहुत ही जबरदस्त हार का सामना करना पड़ा था। ऑस्ट्रेलिया दौरे पर टीम को जीत हासिल मिली थी, यानी कि टीम इंडिया को जीत हासिल मिली थी और उसमें जीत जो हासिल हुई थी उसमें Shubman Gill का एक बड़ा योगदान था। उसी के साथ आपको बताते हैं, देखिए Virat Kohli की कप्तानी में Shubman Gill ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया और वहीं उनकी कप्तानी यानी कि उनकी टीम की कप्तानी तो Virat Kohli ही करते आ रहे हैं और उनकी कप्तानी में ही उन्होंने ज्यादातर मैचेस खेले हैं। चलिए बात करते हैं तनाव की। देखिए, आज के जीवन में तनाव एक सामान्य बात है, लेकिन उस, उस तनाव से ओवरकम होना एक बड़ी बात होती है। भारतीय टीम के जो कप्तान है Virat Kohli, चाहे उनकी कप्तानी की बात की जाए या फिर उनके खेल के प्रदर्शन की बात की जाए तो वो हमेशा तारीफ के काबिल होते हैं। यही बात करते हैं भारतीय टीम के युवा बल्लेबाज Shubman Gill की, जिन्होंने एक बड़ा खुलासा किया है। उन्होंने बताया है कि जब भी उन्हें कोई भी तनाव महसूस होता है तो वो भारतीय टीम के कप्तान Virat Kohli से बातचीत करते हैं। उनका कहना है कि Virat Kohli हमेशा उनको निडर होकर खेलने के लिए प्रेरित करते हैं। उन्होंने ये भी बताया कि Virat Kohli अपना खुद का एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, यानी कि उनका कहना था कि अगर आप कोई भी समस्या यानी कि किसी भी समस्या से मानसिक तौर पर जूझ रहे हैं तो Virat Kohli से बात कर सकते हैं, क्योंकि Virat Kohli एक अच्छे मोटिवेट करने वाले पर्सन है। यानी कि कोई भी तनाव होता है तो वो उनको मोटिवेट करते हैं, किस तरीके से खेलना है, किस रणनीति के साथ खेलना है, सेशन टू सेशन में किस रणनीति के साथ खेलना है, उसके लिए भी वो Shubman Gill को यानी कि सभी युवा बल्लेबाज को प्रेरित करते हैं। उन्होंने यह भी बताया Virat Kohli के बारे में कि Virat Kohli सभी युवा बल्लेबाजों को नेचुरल गेम खेलने के लिए प्रेरित करते हैं। जी हाँ, Virat Kohli हमेशा से यही बोलते हैं कि निडर होके खेलें और अपनी एक नेचुरल गेम यानी कि एक नेचुरल फ्लो में खेलें बिना किसी तनाव के। यही आपको बताते हैं कि Shubman Gill जो है वो बेहतरीन युवा बल्लेबाज हैं, चाहे टेस्ट मैचेस की बात की जाए, देखिए टेस्ट मैचों की बात की जाए तो वो काफी बेहतरीन बल्लेबाज हैं। यानी कि ऑस्ट्रेलिया दौरे पर जब टीम गई थी, जब जीत हासिल करी थी टीम इंडिया ने, तब Shubman Gill का एक बड़ा योगदान था और वहीं Virat Kohli जो है उनकी कप्तानी में उन्होंने अपने मैचेस खेले हैं। साथ ही आपको बता दें कि तनाव की बात की जाए तो Virat Kohli ने हमेशा सभी युवा बल्लेबाजों को जो है हमेशा प्रोत्साहित किया है कि निडर होके खेले, अपने एक नेचुरल फ्लो में खेले। तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आप Virat Kohli के इस मोटिवेशन से कितना खुश हैं। साथ ही साथ आप हमारे वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमारे चैनल India News Sports को सब्सक्राइब करना ना भूलें।